अब देखिए, मीटर सेतु द्वारा किसी दिए गए तार का प्रतिरोध ज्ञात करके उसके पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध ज्ञात करना, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इसका जो प्रयोग है उद्देश्य में लिखते हैं, ठीक है ना। इस प्रयोग को लिखना चाहते हैं तो L K M study Telegram channel पर इसका पीडीएफ अपलोड है, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, इसका फिगर अभी दिखाते हैं आपको, इसका फिगर कैसे बनेगा। आवश्यक उपकरण लिखते हैं। आवश्यक उपकरण में मीटर ब्रिज होता है, धारा मापी, प्रायोगिक प्रतिरोध, तार प्रतिरोध, बॉक्स, लेक्लांसी सेल, स्क्रू गेज तथा संयोजक तार, ठीक है ना। उसके बाद सिद्धांत लिखेंगे my dear student. यहाँ पर सिद्धांत होगा रो बराबर, ये रो है, रो बराबर S pi R square by L, ठीक है ना। सिद्धांत में फार्मूला लिखते हैं, ओके। इसके बाद आप क्या करोगे डी स्टूडेंट, यहाँ पे अभिक्षेप बिंदु की स्थिति के लिए सारणिक, यहाँ पर तीन परीक्षण किए हैं और तीनों का मैंने प्रतिरोधक तार की लंबाई, पेंचमापी का अल्पतमांक निकाल के यहाँ पर त्रुटि निकाल दिया, शून्य आ गया, ठीक है। उसके बाद तार के व्यास के लिए सारणिक मैंने तीन प्रयोग, चार प्रयोग, पाँच प्रयोग किया है। यहाँ पे जो भी सारणिक बननी चाहिए उसको मैंने बना दिया है। आगे बढ़ते हैं, फिर देखिए यहाँ पे मा, माध्यमान व्यास, तार का अर्ध व्यास, ये सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पे रो बराबर ये सूत्र है आर बाई एल सौ माइनस एल मीटर सेतु का सूत्र लगा है। फिर प्रथम पार्ट, द्वितीय पार्ट, यानी जितने बार प्रयोग किए हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। फिर इसका माध्यमान निकालेंगे, तीनों प्रयोगों को जोड़ेंगे, बटे तीन से भाग देंगे, यहाँ पे परिमाण आ जाएगा ये, ठीक है ना। विशिष्ट प्रतिरोध निकालना है तो रो इंटू पी एस, यहाँ पे ये सूत्र लगाने के बाद तार का विशिष्ट प्रतिरोध निकाल लेंगे, इतना आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर देखिए परिमाण है, परिमाण में ये सूत्र प्रतिशत त्रुटि लगाएंगे और इस तरीके से ये वैल्यू आ जाएगी। फिर सावधानियाँ में, सावधानियाँ में मैंने चार सावधानियाँ लिखा है, इसका पीडीएफ आप L K M study Telegram channel से डाउनलोड करके लिख लीजिएगा। बाकी कोई भी प्रॉब्लम आएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, आपके प्रॉब्लम का जवाब जरूर मिलेगा।